अभी हम लोग जो है 2020 में पूछेगा है कोश्चन जो कि एसी मसीन का है उसका डिसकेशन करेंगे उसका अप लोग जो भी आंसर टिक करेंगे उसको आप एक बार खुद से मैच कर लिजेगा ठीक है चलिए आते हैं प्रथम कोश्चन पर पहला कोश्चन आपका क्या है उस पर आता है हमलों ठीक है दियन दीजिए है कि कोश्चन है कि operation of an induction motor is based on जो induction motor का operation होता है वो किस बेस पर होता है मसरों किस पर आधारीत रहता है आपका सही है तो यह आप्सेटमेंट यहां पर दिया हुआ है इन सारे स्टेटमेंट में कौन सा स्टेटमेंट आपका सही है तो इसका सही हो जाएगा देखेगा option c the stator winding produces a rotating magnetic field a stator winding जो है वो प्रोड्यूस क्या करता है rotating magnetic field जिसको क्या आप सौर्ट में क्या बोलते हो rmf ठीक है rotating magnetic field next question आज़िए question number 3 पे देखे question number 3 में कह रहा है कि in a three phase square cage induction motor three phase square cage induction motor जो हता है square cage होता है ध्यान रखिएगा ठीक है square cage induction motor इसमें जो enduring बना होता है enduring किसको बोलते हैं आपको पता होगा कुछ इस तरह सरह रहता है और यह आपका यह होता है इंडरिंग का लाड़ ठीक है तो जो इंडरिंग होता हो क्या होता है short circuited होता है तो option A इसका correct answer हो जागा rotor conductor जो होता है are short circuited through इंडरिंग ठीक है न option A इसका क्या हो जागा correct answer चलिए next question पर आईए next question है question number four किदर गया question number four पर यह in an induction motor if the air gap is increased देखिए इसको द्यान दीजेगा यह बार बार पूछता है question ठीक है power factor will reduce question number five and four question number five प्याज़िए question number five में आज़िए पाच्चमा में क्या कह रहा है question में यह ध्यान दीजिए कह रहा है कि rotor slots जो होता है और slightly a skewed in squirrel cage induction motor जो आप पढ़े होंगे squirrel के इंडक्शन मोटर तो यह देखें इंडरिंग होता है इसमें कुछ इस प्रकार से थोड़ा थोड़ा तेड़ा रहता है यह स्क्यूड की होगा इसी को बोलते हैं ठीक है तो यह जो इंडरिंग जो होता है कुछ नमस्ट 6 को समझेगा यह थोड़ा सा पेचीदा समझ लीजिए बट इससे जुड़ा होगा आपको दो तीन सवाल पूछता है ठीक है इसको पहले तो यह कोस्चन समझ लीजिए क्या है उसके बाद हम लोग इसका अंसर एक बताएंगे ठीक है कहता है कि relative speed between a stator and rotor field in an induction motor is equal to relative speed पूछा जा रहा है किसके बीच में अस्टेटर के बीच में और rotor field के बीच में ठीक है नहीं इसके बारे में थोड़ा साब समझेए एक मिनट द्यान दीजिएगा इस पर ठीक है पहले तो यह समझेए कि जो a stator होता है a stator बोले रहें not a stator field ध्यान दीजिएगा ठीक है अस्टेटर क्या होता है a stator होता है मतलब fix रहता है इससा समझ लिजे ठीक अस्टेसनरी रहता है और rotor क्या होता है रोटर रोटेटिंग रहता है तिल्ट क्या रहता है अब देखिए अस्टेटर जो है अस्टेटर आपका क्या प्रोड्यूस करता है अस्टेटर आपर प्रोड्यूस करेगा votation मागनेटिक इसी को आप लोग स्टेटर फिटो में जो ऐता है एक और और rotor field जो है एक और होता है यह rotor जो होता है वो प्रोड्यूस करता है rotating field दो यह आ जता है rotor rotor produce किया rotating field अभी हम rotor के speed का बात नहीं कर रहे है यह produce किया रोटेटिंग फिल्ड अस्टेटर क्या प्रोड्यूस किया रोटेटिंग फिल्ड अब रोटर जो होता है एक खुद रोटेट करता है इसको कहते हो आपका रोटर अस्पीड रोटर अस्पीड ठीक है रोटर अस्पीड अब देखो अस्टेटर फिल्ड जो है वो जो अस स्पीड पे ही रोटेट करता है ठीक ना स्टेटर का फिल्ड भी सिंक्रनास स्पीड पे रोटेट करेगा रोटर का फिल्ड भी आपका क्या होगा रोटर फिल्ड पे मतलब सिंक्रनास स्पीड पे रोटेट करेगा बाट रोटर का जो स्पीड होगा वह आपका एन आर स्पीड से rotate करता है कह सकते हैं कि synchronous speed से कम speed पर rotate करता clear हुआ यहां पर stator field क्या produce करता है रोटर कह लिजे एक rotating film produce करता है rotating field ठीक है और एक होता आपका rotor rotor जो होता है वो अपना एक speed रहता है rotor का खुद का एक speed रहता है जो की NR कह लिजे यह जो होता है NS से कम होता है अब देखिए यहीं पूछा जाता है इसी में से पूछेगा आपको रिलेटिव स्पीड बिट्विन रोटर फिल्ड एंड अस्टेटर ध्यान दीजेगा अस्टेटर तो आपका फिक्स रहता है अस्टेटर तो आपको क्या है फिक्स है रोटेट नहीं करता है अस्टेटर फिल्ड रोटेट करता है अस्टेटर नहीं तो अस्टेटर और फिर सी म में rotation नहीं है अस्टेटर में ज्यान दिजेगा फिर से मैं बोल रहता है मतलब fix रहता है stationary रहता है रोटर का जो field है वह rotating speed मतलब रोटर का जो field होता है वह synchronous speed से rotate करता है ns speed से एक जीरो और एक speed ns तो relative velocity क्या हो जाएगा ठीक है उसके बिच का velocity नहीं speed relative speed क्या हो जाएगा ns ठीक तो पहला question आप यहां पर यह ध्यान दिजिए कह रहा है कि rotor field rotor field और a stator इसके rotor field का क्या होता है rotor field ns अस्टेटर का 0 तो इसका क्या हो जाएगा relative speed ns अब ध्यान दिजिए अब बोल रहा है a stator field और फिर rotor field दोनों का field ही है ठीक है О stator का भी field और rotor be a stator field भी आपका ns speed और rotor field भी आपका क्या है relative speed क्या हो जाएगा zero ठीक है a stator field और rotor field इसका क्या हो जाएगा ns minus ns क्या हो जाएगा जीरो समझना आया विए तो relative speed between rotor field and astator field is zero यह दूसरा हो गया और पहला क्या था आपका relative speed between rotor field and astator यह हो जाएगा सिंक्रनल सब्सक्राइब अब एक और condition है आपका तीसरा condition द्यान देज़ेगा पुझे का कि relative speed between a stator field and a stator ध्यान दिजेगा a stator field a stator field and a stator अब इसमें समझेए a stator field का speed क्या है ns a stator का speed क्या है 0 तो relative speed क्या हो जागा ns के लिए ns अब एक और आता है इसी में से आपका question पूछेगा आपको कि यह चोथा तिसरा condition फॉर्थ कंडिशन आ जाईए फॉर्थ कंडिशन कहता है कि relative speed between a stator magnetic field ठीक है मनना कि a stator field a stator field और फिर कहता है rotor और rotor a stator field का speed क्या है ns और rotor का speed क्या है nr तो यह हो जाएगा आपका क्या relative speed के लिए इसको मैं repeat कर दे रहा हूं a stator field और a stator का जो relative speed हो जाएगा वो क्या होगा ns और a stator field और rotor के बीच का जो relative speed हो जाएगा क्या होगा ns-nr ठीक है यह चार condition है चारों को आप ध्यान में रखिएगा अब हम आते हैं इस question पर यह question कह रहा है relative speed between a stator ठीक है a stator and rotor field है ना ध्यान दीजेगा a stator यह क्या है a stator and rotor field a stator और rotor field a stator का speed 0 rotor का rotor field का speed ns तो answer क्या हो जाएगा आपका ns यह हो जाएगा relative जो speed होगा किसके बीच में a stator के बीच में और rotor field के बीच में वह होगा ns तो correct answer देखिए यहाँ पर आपका हो जाएगा option b option b ns ध्यान दीजेगा a confusion क्यों होगा यह मैं आपको बता देता हूं यहाँ पर देखिए कि question है आपका यहाँ जो question है relative speed between a stator and rotor field यहाँ पर आप ऐसा समझ लेते हो कि यह a stator field है a stator field है जो की mention नहीं किया हुआ a stator सिर्फ लिखा है a stator field नहीं लिखा है a stator field and rotor field अगर ऐसा समझते हैं आप इस question को ठीक है a stator field and rotor field यहाँ stator और rotor लिखा है फिल्ड को साथ में combine लिए मतलब यह समझ रहे हैं कि a stator field है और rotor field है तब यहाँ पर जो हो जाएगा क्या हो जाएगा आप इसको निकाल सकते हैं इसको इस तरह से कर लेजिए relative speed between a stator and rotor field मैंने कि यह a stator अगर इसको आप समझते हो इस तेटर को stator field ठीक है यह a stator field है और यहाँ पर आप इसको समझ रहे हो rotor field रोटर field तब आराम से आप कर सकते हो stator field क्या एन एस रोटर फिल्ड क्या एन एस फिल्ड है दोना तो क्या हो जाएगा जीरो तो अब आप इसका आपको पता चल जाएगा आप समझ सकते हैं कि a stator बोल रहा है और rotor field बोल रहा है तो rotor field का तो ns होता है और a stator का तो आपका 0 होता है तो ns ही होगा अगर rotor सिर्फ रहता फिल्ड का नहीं rotor रहता तब फिर आप क्या कर सकते थे ns-nr मतलब a stator field और rotor तब हो जाता है आपका क्या ns-nr क्लियर है तो यहाँ पर आप समझ गया होंगे hopes हो कि क्यासे answer हो जाएग इसलिए इसका speed क्या हो जाएगा एनस लेकिन अगर आप यह इस टेटर को कहते हो समझ लेते हो कि आप यह इस टेटर फिल्ड है और यह rotor rotor field है यह rotor field है तब आपका यह 0 हो जाएगा एनस- नस बड़ागर क्योंज़गा जीरो बट यहाँ इस question के हिसाब से इसका answer जो होगा option भी होगा synchronous speed ठीक है next question आई है next question है question 7 question 7 में कह रहा है कि full load a speed of a 60 hertz 12 pole a spiral case induction motor is 5% it's full load a speed by speed इसका निकालना आराम से निकाल दोगे पहले तो आप synchronous speed निकाल लो 120 एफ बाइए है बाड़ा करोगे इसका क्या हो जागा 600 हो जागा ठीक है क्या होगा 600 ठीक है अब पुछा क्या जा रहा है पुछा जा रहा है full load a speed nr निकालना है तो slip आपका दिया है पांच minus nr जब आप nr निकालोगे तो यह आपका हो जागा 570 रीजन 600 में 30 गटा देना 570 हो जाएगा ठीक है तो इसे साब से यह correct answer क्या हो जाएगा option b 570 rpm next question आजाए कोशन नमर 8 पर यह question में समझिए ए 4 pole 50 hertz induction motor runs at a speed of 1400 rpm the frequency of rotor current यहां पर देखो frequency of rotor current पूछड़ा है ठीक है सबसे पहला काम यहां पर आपको sleep निकालना है पहले तो आपका 4 pole 50 hertz है आप जब speed निकालोगे तो क्या हो जाएगा n equal to 120 50 by 4 मतलब की 1500 rpm हो जाएगा आपका synchronous speed अब यहां पर से sleep निकालो जब sleep निकालोगे तो यह हो जाएगा आपका 60 upon 1500 into 100 कर दो यह खत्तम और यह हो गया चा चार परसेंट अब रोटर का frequency पूछ रहा है यह होता है फार equal to SF SF क्या हो जाएगा चार और गुना F कितना होगा 50 इसको 100 कर लेना भी है यह हो गया मतलब 2 से कटा यह हो गया आपका 2 परसेंट तो डो हर्ट सड़ी इसका correct answer क्या हो जाएगा option डी दो हर्ट ठीक है यह हो गया सब्सक्राइड इन और टू जो लार्ज सिंक्रनास जेनरेटर हो तरश में डेंपर क्यों प्रोवाइड किया था जिसको कि आप डेंपर वाइंडिंग कहते हो तो इंक्रीज स्टेबिटी इलिमिनेट हर्मोनिक इफक्ट और रिद्यूस्ट भॉल्टेज फ्लक्टूएशन सब्सक्राइब करेक्ट आंसर हो जाएगा बोथ एंड भी ठीक है अप्शन डी बोथ एंड बी नेक्स कोश्चन पर आते हैं हम लोग नेक्स कोश्चन क्या है आपका नाइन्थ ने 10 नमर 10 में देखिए तो नमर आफ पॉल इन टर्बो अल्टरनेटर तर्बो अल्टरनेटर मतलब होता है हाय स्पीड वाला जो अल्टरनेटर होगा उसकी बात करते है तो नमर आफ पॉल हो जाएगा आपका कितना नाइन दो हो जाएगा ऑप्शन एसका क्या होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा नेक्स कोश्चन है आपका यह ध्यान दीजिए इस डिजाइरेबल तो इ हर्मोनिक को हम इलिमिनेट करेंगे सीधा फर्मूला आपका 180Y N कर लिजिए 180 बटे कितना हर्मोनिक है पांच डिवाइट कर दीजिए यह 36 आजाएगा खरक्त आंसर ऑप्शन भी हो जाएगा ठीक नेक्स कोश्चन आईए नेक्स कोश्चन पर आजाईए देखिए यह कोश् इसको मैं बताता हूँ आपको अब बस इसको नोट कर लिजगा एक प्रकास है ठीक है अब यहां पर देखिए यह MF का फर्मूला आपका क्या होता है 4.44 FN5 यह हो गया ठीक है 4.44 FN5 हो गया हम ऐसा सीधा सीधा बोल दे रहे हैं कि नंबर आफ पोल पे तो कोई परोहाव परेगा ना पहले हम बात करते हैं फ्लक् है यहां पर पर पॉल हो जाएगा अब यहां पर क्या कह रहा है कि सारा डामेंशन को आप दूगुना कर दो तो आर को भी कर दो क्या दूगुना तू आर हो जाएगा एल को भी आप कर दो दूगुना हो जाएगा तो हम यहां से सीधा सीधा कहते हैं कि जो फ्लक्स है जो फ् फ्लक्स हमारा चार गुना हो गया ठीक अब हम बात कर लेते हैं नंबर अफ टर्न का एन जो है उसको भी आप कर दो टू एन ठीक यह हो गया अच्छा फ्रिक्वेंसी पर कोई प्रभाव नहीं परेगा क्यों क्योंकि हमारे नंबर अफ पोल जो है वह फिक्स है पोल में कोई चेंजे हम लोग नहीं किये हैं तो इसलिए एफ जो है एज़िटिज रह जाएगा अब इस पर आज़ो वापस फर्मूला पर एक्वल टू क्या होता है 4.44 एफ 5 एन रख दो सिर्फ यहां पर 4.44 ठीक है और एफ एज़िटिज रहेगा 5 क्या हो गया था 4 चार गुना और ए इह क्या हो गया इसको भी आपहीं कह सकते हो यहां क्या हो गया इसे कह सकते हो यह एकॉल टू हो गया 8다 को और कं सर्क्रक्ण आट शालि नियAnn talli next question प्याचिये पावर लोद या स्पीड और मसीन या डी है इसका कर्रेक्ट अंसर हो जागा बोथ ए एंड बी थीक है बहुत एंड बी हो जागा लोड करेंट और पावर फैक्टर दोनों पे आर्मल्चर रियक्षन क्या होता है और डिकलेंड करता है नेक्स उचन आज यह कुशन नमर 14 में कह रहा है लीडिंग पावर फैक्टर लूड और एन अल्टरनेटर इंप्लाइस डैट इस बोल्टेज रेगुलेशन सेल भी जब हम अल्टरनेटर पे लिडिंग पावर फैक्टर लोड रहता है तो इसका मतलब क्या होगा कि नमर और से किस्टिनवर 15 में कह रहा है कि थीज केस्ट का मुटर में होता है नौन सटर्टिंग टॉन सवन चल्क लौर गोर्लो स्टिंग पेल्सी क्याता है नो starting torque क्यों लेजी यह चार्ट आ जाते हैं यहां पढ़ी इन इस सिंक्रिन US मोटर टॉर्क और लोड एंगल डेल्टा यश्य इंक्रीच दोड मतलब सिंक्रिनस मोटर में टॉर्क यह लोड एंगल तो कह लिए जिसको डेल्टा से डिनोट करते हैं उसपे क्या प्रभाव परता है लोड बराने से तो इंक्रीज करता है तो अप्शन ए हो जाएगा इनक्रीजेश इंख्रीन नेक्स्तों आजए कुश्चन नमर 16 है ना वेल स्वाइन्टमाइब कह रहा है कि वा यह स्टार्टिशंग शुड़ बी जब अस्थंग्रो नस्टर मॉटर को स्टार्ट करते हो तो इसका फिल वाइंदिंग क्या होना चाहिए ओपन रहना चाहिए, short circuit रहना चाहिए, या DC source से connected रहना चाहिए, या D रहना चाहिए, तो आपके लिए इसका जो रहेगा, वो क्या रहेगा, short circuit रहेगा, correct answer option B हो जाएगा, short circuit रहेगा, next question पर आ जाएगा, next question है, in a sadder pole motor, setting coil are used to, sadder pole motor में आपका setting coil जो रहता है, वो उसका use किस लिए किया जाता है, ठीकना, यह produce rotating magnetic field, correct answer option C हो जाएगा, produce rotating magnetic field, ठीकना, option C का correct answer हो जाएगा, next question number 19 माई है, the direction of rotation of a capacitor start, single phase induction motor can be reversed, by interchanging terminal, बोला जा रहा है कि जो capacitor start, single phase induction motor है, उसके direction को हम लोग reverse कर सकते हैं, उसके rotation को हम लोग change कर सकते हैं, कैसे, तो by changing their terminal, किसके terminal को change करके, तो इसका correct answer हो जाएगा, आपका starting winding, option D, इसका क्या होगा, correct answer हो जाएगा, ठीक, चलिए, next question आजए, question number 20, last question है, question number 20 में बोल रहा है, कि in comparison to resistance start induction motor, the permanent capacitor motor, ठीकना, मतलब जो comparison करोगे, resistance start capacitor, मतलब resistance start induction motor का, with permanent capacitor motor से, तो उसमें क्या क्या है, उसका मतलब comparison होगा, इसा समझ लिए, तो is more expensive, has better power factor, has better starting torque, all of these, इसका correct answer क्या हो जाएगा, all of these, तो इसका मतलब क्या है, resistance start induction motor में क्या होता है, ये सारा चीज़ होता है, expensive होता है, better power factor होता है, starting torque भी अच्छा होता है, clear न, ये उल्टा में ने बोल दिया, comparison to resistance start induction motor, permanent capacitor, पर्मनेंट, ये सब जो है, permanent capacitor motor के लिए होगा, ठीक है, resistance, start induction motor, और permanent capacitor motor को, जब आप comparison करेंगे, तो permanent capacitor motor में ये सब होता है, more expensive power factor भी होता है, और high starting torque भी इसका होता है, ठीक है,